हेलो दोस्तो तो कैसे है आप लाइफ में अगर प्यार नहीं किया तो क्या ही किया और अगर आपके प्यार ने कोई कॉंट्रोवर्सी नहीं क्रियेट की तो वो प्यार ही क्या वेल आपके और हमारे प्यार ने भी काफी बवाल मचाया होगा लेकिन बॉलीवूड सेलेप्स के लव अफेर तो भाई जग जाहिर होते हैं तो आज बॉलीवी में हम ऐसे ही बॉलीवूड अफेर्स की जानकारी आपको देने वाले हैं जसने बहुत जादा कॉंट्रोवर्सिस क्रियेट की है अंड़ाटली बॉलीवूड के मोस्ट कॉंट्रोवर्शिल लव अफेर की बात आए तो सबसे पहला नाम टू लेजेंड्स अमिट जी और रेखा जी का ही आएगा फिल्म दो अनजाने के शूटिंग के दोरान दोनों के प्यार का सिलसिला शुरू हुआ तब अमिट जी वाज अल्रीडी मैरिट टू जया भादूरी जी उनका सीक्रेट लव अफेर कभी किसी से चिपा नहीं रहा इवन रिशी कपूर और नीतू सिंग की शादी में रेखा जी एक सुहागिन की तरह मांग में सिंदूर और गले में मंगल सुत्र के साथ आई थी फिल्म सिलसिला के शूटिंग में दोनों ने एक दूसरे से अलग होने का डिसिजन लिया फिल्म के डिरेक्टर यश चोपरा ने भी उनके रिलेशन्शिप का कन्फरमेशन दिया था नमबर चू सलमान खान एन ऐश्वरिया राय फिल्म हम दिल दे चुके संदम के सेट पे ये दोनों लव वर्ड्स एक दूसरे को अपना दिल दे चुके सलमान एन ऐश्वरिया का लव अफेर वस मोस्ट टॉक्ड इंडिस्कॉस्ट इन बॉलिवूड स्लोली दोनों के बीच बॉंडिंग बढ़ता गया एंड शी बिकेम दी पार्ट ओफ सलमान's लाइफ 2001 में सलमान ने ऐश्वरिया के अपार्टमेंट के नीचे हंगामा मचाया था as he wanted a commitment of marriage from her side चीजे और भी ज़्यादा worst होती गई जब सलमान ने ऐश्वरिया की professional life को खतम करने का dry किया यहां तक कि उनको physically abuse किया The love story of Bollywood's evergreen couple धरम जी and Hema जी is no less than a Hindi movie हेमा मालीनी, इंडिया की dream girl and धरमेंदर, he man of Bollywood दोनों की on screen chemistry भी लोगों को काफी पसंद थी दोनों फिल्म तुम हसीन मैं जवान के shooting के दोरान एक दूसरे के प्यार में पड़ गए धरम जी already उस time पर प्रकाश कॉर से merit थे उनके दो बच्चे भी थे, Sunny and Bobby लेकिन हेमा जी के प्यार का नशा कुछ इस तरह सर चड़ा कि ये चीज भी उनको हेमा के करीब आने से रोक नहीं पाई हेमा जी ने भी उस time शादी के लिए आये सारे proposals को reject कर दिया था वैल धरम जी की पत्नी को उनसे divorce नहीं चाहिए था इसलिए धिकर rotate to Islam और फिर 1980 में धरम जी और हेमा जी ने शादी कर ली आपको पहले भी कहीं देखा है खाब में यारू बरू पर देखा है नमबर फॉर अभिशेक पच्चन और करिश्मा कपूर इट वस वन रॉयल लव अफैर ओफ बॉलिवुड पाच साल के लॉंग रिलेशन्शिप के बाद जब अपिशेक और करिश्मा की एंगेजमेंट की अनाउंस्मेंट हुई तो उनके फैंस काफी खुश हो गए थे लेकिन डेस्टीनी में तो अपिशेक और एश्वरिया का साथ लिखा था कुछ महिनों बाद दोनों की एंगेजमेंट तूट कई एस पर दी स्पेकुलेशन एंगेजमेंट तुडवाने के पीछे करिश्मा की मा एन एक्टरस बपीता का हाथ था एस वो नहीं चाहती थी कि उनकी बेटी किसी लेस एस्टाबलिष्ट एक्टर के साथ शादी करें नम्यार है तुम्हारे दिलडार है तुम्हारे हमसे मिला करो ओ हमसे मिला करो नम्ब फाइव अरजुन कपूर एंड मलाइका अरोरा मलाइका मैरेड है और उनका एक बेटा भी है और अरजुन अभी भी एक बैचलर है कपल अपने रिलेशनशिप को लेके काफी ओपन अप हो गया है उनके एज डिफरेंसिस की वज़े से काफी सारी कॉंट्रोवर्सिस क्रियेट हुई थी बड़ देट इस नॉट गूइंट इस चीज को पब्ली कली एक्सेप नहीं किया उनके लव अफेर के रूमर स्टार्ट हुआ क्रिश थी से और न्यूस और भी जादा गरम हो गई विकॉज रितिक ने सेम यर अपनी वाइफ से डिवाउस लिया अहां ओविएसली कंगना को डिवाउस के पीछे का रीजन माना कया कंगना की साइट से इट वाज लव एन ओल लेकिन रितिक ने इस चीज को पब्लिसिटी स्टंट बताया रितिक अक्यूज हर फोर डिफेमिंग हर नेम एंड यूज इस नेम फोर पब्लिसिटी धीरे धीरे हवा उन्हें अपना रुख बटला और प्यार लीगल बैटल में बदल गया नमबर सेवन रनबीर कपूर और दिपिका पाडुकॉण दिपिका वेंट थू अग्लिएस्ट प्रेकप इन हर लाइफ जिसने उन्हें डिप्रेशन में डाल दिया था रनबीर कपूर और दिपिका पाडुकॉण का लव अफेर 2007 से स्टार्ट हुआ था और सबका फेवरेट कपल था यहां तक कि दिपिका की नेक पे रनबीर के नाम का टैटू बना हुआ था एंड दे वर दो मोस्ट टॉक कपल इन बी टाउं लेकिन सब बदल गया जब दिपिका ने रनबीर को चीट करते हुए पकड़ लिया अक्षे कुमार और शिल्पा शिट्टी अक्षे कुमार इस फैमिली मैन नाओ लेकिन उनकी कैसनोवा वाली हिस्ट्री रह चुकी है एंड ही ब्रोक हार्ट औफ वन अफ दी मोस्ट गॉजियस बी टाउन एक्ट्रिस शिल्पा शिट्टी फिल्म मैक लाड़ी तू अनारी के शूटिंग के दौरान दोनों के बीच प्यास शुरू हुआ बट शिल्पा लेफ्ट हार्ट ब्रोकन जब उनको पता चला अक्षे उनको चीट कर रहा है विद हिस प्रेजन वाइफ ट्विंकल खन्ना बॉलिवूट के मोस्ट कॉंट्रोवर्शियल अफेर्स में से एक है ये बॉनी कपूर फाधर ओफ टू किड्स और हैपिली मैरेट तू मोना कपूर जहां श्री देवी ने मैरेज ब्रिकर का काम किया आरोनिकली मोना वस तो वन वर्कम श्री देवी वें शी वस न्यू तू मुंबई मोना ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि श्री देवी उनका घर ही तोड़ देगी Controversy hit it up when श्री देवी गट प्रेगनेंट विद बॉनी स्चाइड और फिर हो ना क्या था मोना एंड बॉनी ने अपनी शादी का एंड ला दिया और अलग हो गए सैफ अली खान और करीना कपूर सैफिना सैफ एंड करीना बॉलीवोड की सबसे रॉयल लव स्टोरी दिस्पाइट बिइंग टू दिफरेंट परस्नालिटीज ते फाउंड लव इन इच अदर करीना सैफ का प्रपोजल दो बार रिजेक्ट कर चुकी थी एंड फाइनली शी सेड येस उनके एच डिफरेंसिस सैफ का अल्रेडी डिवॉर्स होना शाहिद करीना का मच हाइप लव अफेर की वज़े से उनका रिलेशन्शिप अल्रेडी मेडिया से बहुत सारी अटेंश जैसे ही किसी के लिए अधित्या की वाइफ जरीना वहाब के मना करने के बावजूद आधित्या उस वक्त भी कंगना के साथ खड़े थे जब कंगना की बहन रंगोली पे एसिड अटेक हुआ यहाँ तक तो सब ठीक था लेकिन आधित्या के एक स्टेट्मेंट में कॉंट्रोवर्सी का तूफान खड़ा कर दिया लेटर ओन कंगनाव फाइफ पॉलीस कंपलेन अक्यूजिंग हिम औफ बीटिंग हर अप एन हैरिजिंग हर गॉसिप ही कुछ ऐसी थी तो मिलते हैं ऐसी ही और खबरों के साथ आपके अपने बॉली भी में लेकिन हाँ इस वीडियो को लाइक, शेर और चैनल को सब्सक्राइब करना फिल्कुल भी ना भूलना टाडा कुछ आइए ऑनल टाडा